नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। कांग्रेस पार्टी ने दिल्ली में तय कर दिया, कांग्रेस पार्टी के खाते में तीन सीटें आई हैं और इन तीन सीटों पर कांग्रेस पार्टी ने प्रत्याशियों का ऐलान करते हुए कांग्रेस नेता कन्हैया कुमार पर मोहर लगा दी। कन्हैया कुमार को उत्तर पूर्वी दिल्ली से चुनावी मैदान में कांग्रेस पार्टी ने मनोज तिवारी, भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी मनोज तिवारी के खिलाफ उतारा है। आपको बता दें, कांग्रेस नेता है कन्हैया कुमार और जेएनयू के पूर्व अध्यक्ष भी हैं। यहाँ पर ऐसे में देखा जाए तो जेएनयू में हुए कई विवादित बयानों के चलते कन्हैया कुमार सुर्खियों में भी रहे हैं। इसी के साथ साथ यहाँ पर सीएनआरसी के मुद्दे को लेकर भी कन्हैया कुमार दिल्ली में काफी चर्चित चेहरा रहे हैं। तो कांग्रेस पार्टी का कन्हैया कुमार को दिल्ली से उतारना पूर्वांचल की राजनीति को साधने जैसा है। ये कहा जा रहा है कि कन्हैया कुमार अगर मनोज तिवारी के मुकाबले जीत जाते हैं तो कांग्रेस पार्टी पूर्वांचल में एक सेट कर लेगी कि कांग्रेस पार्टी अब कन्हैया कुमार की बदौलत दिल्ली में भी अपनी सत्ता कायम कर सकती है। दरअसल आपको ये बता दें कि ये पहला मौका नहीं है। कन्हैया कुमार 2019 में सीपीआई के टिकट से चुनाव लड़ते हुए बिहार में नजर आए थे, बेगूसराय से, लेकिन जीत नहीं पाए गिरिराज सिंह के मुकाबले। और अब ये कहा जा रहा है कि अब बिहार में टिकट ना देकर उन्हें दिल्ली से टिकट दिया गया है। और कांग्रेस पार्टी में 2021 में वो आए और 2021 के साथ साथ जैसे जैसे उनका कद बढ़ा वैसे वैसे उनका वर्चस्व बढ़ा और वैसे वैसे उनकी यहाँ पर चुनाव लड़ने के जो दायित्व थे और भी ज्यादा बढ़ते हुए नजर आए हैं। अब दिल्ली में क्या मनोज तिवारी को टक्कर कन्हैया कुमार दे पाएंगे? इस मुद्दे को लेकर आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। देखते रहें SPN9news। धन्यवाद।